जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने यूट्यूब चैनल RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी लोग जो है डिस्कशन कर रहे थे railway ALP CBT 2, किसके लिए? Railway ALP CBT 2 BT 2 के लिए जो है जो टेक्निकल से हमारे एग्जाम क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनके लिए, और जो भी हमारे ऑल अदर टेक्निकल एग्जाम होते हैं, जैसे हमारे जो एग्जाम होते हैं DRDO, ISRO, SAIL, BARC और ऑल अदर टेक्निकल एग्जाम, जो भी हमारे टेक्निकल एग्जाम होते हैं उन टेक्निकल एग्जामों के लिए जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जहां पर जो हमारे टेक्निकल के जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर हमारे किसी भी ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां से जाकर के जो है हमारे किसी भी ग्रुप को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए हम लोग अपनी क्लास को जो है स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग देखेंगे जो है सीएनसी मशीन से जो है Mcq Questions के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, स्वचालित टेरेट खराद मशीन को प्रायः निम्न में से भी पहचाना जाता है। जो खराद मशीन होती है उसमें स्वचालित टेरेट होती है। टेरेट में ही क्या होते हैं कि हमारे टूल्स जो हैं बंधे हुए होते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि हमारी जो मैनुअल लेथ मशीन होती है, मैनुअल मशीन में टूल पोस्ट में टूल को बांधा जाता है और जो है सीएनसी मशीनों हमारे किसमें टेरेट का प्रयोग किया जाता है। तो इस ऑप्शन है कैपेस्टन मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है स्क्रू मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है चकिंग मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है ट्रूइंग मशीन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, chucking machine. Chucking machine में जो है स्वचालित टेरेट मशीन को प्रायः निम्न में से में से भी पहचाना जाता है, चकिंग से जो है पहचाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। स्वचालित टेरेट खराद मशीन की पहचान चकिंग मशीन से की जाती है। किससे? चकिंग मशीन से की जाती है। चकिंग मशीन मुख्य रूप से मशीनिंग के बड़े भागों जैसे कास्टिंग, फोर्जिंग या ब्लैक के लिए डिजाइन की गई है। जो हमारी क्या होती है, जैसे कास्टिंग, फोर्जिंग या ब्लैंक के लिए जो है डिजाइन की जाती हैं, की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, सीएनसी मशीनों में निम्न में से कौन सा स्लाइड मार्ग क्वेश्चन है हमारा, सीएनसी मशीनों में निम्न में से कौन सा स्लाइड मार्ग उपयोग में नहीं लाया जाता है? कौन सा स्लाइड मार्ग जो हमारी स्लाइड करती हैं, जैसे हमारी सीएनसी मशीनों जो भी स्टूडेंट या जो भी कैंडिडेट देखें उसमें जो टैरेट होती है, टैरेट में ही हमारी क्या होती है, स्लाइड लगी होती है, उसी को जो है स्लाइड करती है। क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी कोलकाता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन कह रहा है क्या, सीएनसी मशीनों मशीनों में निम्न में से कौन सा स्लाइड मार्ग उपयोग में नहीं लाया जाता है? ऑप्शन है द्रव स्थैतिक स्लाइड मार्ग, नेक्स्ट ऑप्शन है घर्षण रोधी स्लाइड मार्ग, नेक्स्ट ऑप्शन है मैग्नेटिक स्लाइड मार्ग, नेक्स्ट ऑप्शन है घिसन प्रतिरोधी स्लाइड मार्ग। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, magnetic slide मार्ग जो है उपयोग में नहीं लाया जाता है। सीएनसी मशीनों में मैग्नेटिक स्लाइड मार्ग उपयोग में नहीं लाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सीएनसी मशीनों में मैग्नेटिक स्लाइड मार्ग उपयोग में नहीं लाया जाता है। सीएनसी मशीनों में प्रयोग होने वाले स्लाइड मार्ग कौन कौन से हमारे जो है स्लाइड मार्ग सीएनसी मशीनों में जो है प्रयोग में लाए जाते हैं। जैसे हमारा क्या है, द्रवीय स्थैतिक स्लाइड मार्ग, द्रव द्रवीय स्थैतिक स्लाइड मार्ग, घर्षण रोधी स्लाइड मार्ग, घिसन रोधी स्लाइड मार्ग, ये सभी स्लाइड मार्ग जो हैं हमारे सीएनसी मशीनों में स्लाइड मार्ग में जो है उपयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है एक माइक्रो प्रोसेसर होता है। यह जो है हमारा क्या कहते हैं आरआरबी कोलकाता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा एक माइक्रो प्रोसेसर होता है। ऑप्शन है इंटीग्रेटेड सर्किट, नेक्स्ट ऑप्शन है प्रोग्राम द्वारा नियंत्रित, नेक्स्ट ऑप्शन है किफ़ायती, नेक्स्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। D is right answer. देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सीएनसी मशीनिंग प्रणाली में डेटा भंडारण के लिए एक या अधिक प्रोसेसर और इंटीग्रेटेड सर्किट शामिल हैं। जो डाटा को भंडारण करता है, एक डाटा जैसे डाटा जो होता है इधर से उधर कहीं ट्रांसफ़र करना या एक जगह स्थिर स्थानांतरित एक जगह पर जो स्थिर रखना, उसी में हम लोग क्या कहते हैं सीएनसी मशीनिंग प्रणाली में डेटा भंडारण के लिए एक या अधिक प्रोसेसर या इंटीग्रेटेड सर्किट शामिल होते हैं। जब माइक्रो प्रोसेसर ऑपरेटर द्वारा दर्ज की गई मेमोरी से प्रोग्राम डेटा प्राप्त करता है तो यह उन सिग्नलों में परिवर्तित करता है सीएनसी मशीन टूल शुरू की ओर नियंत्रित करते हैं। यह जो क्या होता है कि जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर होता है, इसमें क्या होता है कि हमारे बहुत सारे डाटा भंडारण, जैसे कि आप एसडी कार्ड हम लोग देखते हैं, फ़ोन में जो स्टोरेज रहता है डाटा भंडारण के लिए, कोई भी चीज़ को स्थिर रखने के लिए हम लोग क्या कहते हैं, डेटा भंडारण का जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है निम्न में से किसे स्वचालित प्रणाली में माना जाता है। क्वेश्चन है निम्न में से किसे स्वचालित प्रणाली में माना जाता है। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी कोलकाता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है रोबोट, नेक्स्ट ऑप्शन है आंकिक नियंत्रण मशीन, नेक्स्ट ऑप्शन है पूर्ण स्वचालित वेयर हाउस, नेक्स्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। D is right answer. देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। स्वचालित प्रणाली में मशीनों के औजारों की पूर्ण स्वचालकता है। क्या है? औजारों की जो टूल्स होते हैं, टूलों की जो है पूर्ण स्वचालकता होती है, जैसे रोबोट, आंकिक नियंत्रित मशीन और पूर्ण स्वचालित वेयर हाउस स्वचालित प्रणालियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है एक सालेनाइड। क्वेश्चन है हमारा एक सालेनाइड, यह आरआरबी कोलकाता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक सालेनाइड। ऑप्शन है उद्योग व फैक्ट्री में स्वचालित कार्यों में विस्तृत रूप से उपयोगी। नेक्स्ट ऑप्शन है सामान्यतः spring operated device. Next option है केवल सी डीसी सर्किट में उपयोगी। नेक्स्ट ऑप्शन है एन राइडर राइड बैरोमीटर के समान होती है। अब क्वेश्चन था हमारा एक साने सालेनाइड उद्योग व फैक्ट्री के स्वचालित कार्यों में विस्तृत रूप से उपयोगी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एक सालेनाइड उद्योग एवं फैक्ट्री के स्वचालित कार्यों में विस्तृत रूप से उपयोगी है। क्या है? विस्तृत रूप से जो है उपयोगी है। सेले साइलेनाइड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का एक प्रकार है। साइलेनाइड जो है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का एक प्रकार है जिसका उद्देश्य उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का नियंत्रण करना होता है। जो सेलेनाइड का उपयोग होता है और उद्देश्य होता है, यह जो है उत्पन्न जो हमारे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न को क्या करता है, जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है उसको नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है सेंसर उपयोग करते हैं। क्वेश्चन है हमारा सेंसर उपयोग करते हैं। यह क्वेश्चन जो है हमारा कोलकाता आरआरबी कोलकाता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है तापक्रम कम मापन, मापन में, नेक्स्ट ऑप्शन है स्थिति मापन में, नेक्स्ट ऑप्शन है दबाव मापन में, नेक्स्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। सेंसर का उपयोग करते हैं ताप कम मापन में, नेक्स्ट ऑप्शन है स्थिति मापन में, नेक्स्ट ऑप्शन है दाब मापन में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सीएनसी में आमतौर पर कटिंग बल घटकों या मात्रा बल, तापक्रम मापन, स्थिति मापन, दबाव मापन के लिए सेंसर का उपयोग किया जाता है। सेंसर का उपयोग जो हम लोग सीएनसी मशीनों पर किसके लिए करते हैं, जैसे देखिए सीएनसी में आमतौर पर कटिंग बल, जो कटिंग बल घटकों को या मात्रा बल, तापक्रम मापन, स्थिति मापन, दबाव मापन के लिए सेंसर का उपयोग किया जाता है। सेंसर मौजूदा या नई मशीनों में स्थित स्थापित करना आसान है। जो क्या होते हैं कि सेंसर जो नई मशीनें होती है या मौजूदा जो मशीनों में क्या होता है कि सेंसर आजकल की जो मशीनें आती है उसमें सेंसर जो है पहले से ही लगा हुआ आता है, आसान करना होता है और मशीनों की अखंडता और कठोरता को प्रभावित करता है। अखंडता और कठोरता को जो है प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला नंबर क्वेश्चन है, सीएनसी मशीनों किस प्रकार का तंत्र है? सीएनसी मशीनें किस प्रकार का तंत्र है? यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मालदा में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है एसपीएम, नेक्स्ट ऑप्शन है डीएमसी, नेक्स्ट ऑप्शन है एनसी, नेक्स्ट ऑप्शन है ईआईए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C NC, numeric control. CNC मशीनें, क्वेश्चन था हमारा सीएनसी मशीनें किस प्रकार का तंत्र हैं? एनसी न्यूमेरिक कंट्रोल, एनसी मशीनें जो है होती हैं। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सीएनसी मशीन मशीनें मुख्यतः एनसी मशीनों का उत्पन्न रूप हैं। सीएनसी मशीनें क्या होती है कि एनसी मशीनों का जो है उत्पन्न रूप होती है। प्रारंभ में एनसी न्यूमेरिक कंट्रोल टेप के द्वारा निर्देश ग्रहण करके मशीनों को नियंत्रित करने करते थे। बाद में कंप्यूटर कंट्रोल द्वारा संग्रहित निर्देश के अनुसार नियंत्रित करता है। क्या करता है? कंट्रोल द्वारा संग्रहित निर्देश के द्वारा कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला नंबर क्वेश्चन है, स्वचालित तकनीकी का हृदय होता है। क्वेश्चन है हमारा, स्वचालित तकनीकी का हृदय होता है, हर्ट होता है। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है कंप्यूटर, नेक्स्ट ऑप्शन है नियंत्रण प्रणाली, नेक्स्ट ऑप्शन है रोबोट, नेक्स्ट ऑप्शन है सेंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नियंत्रण प्रणाली। नियंत्रण प्रणाली जो है स्वचालित तकनीकी का हृदय होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। नियंत्रण नियंत्रण प्रणाली स्वचालित तकनीकी का हृदय होता है। नियंत्रण प्रणाली द्वारा औजारों का प्रचालन, मशीन में फीड, गति, संपूर्ण कार्य की निगरानी कंप्यूटर द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? कंप्यूटर के द्वारा जो है की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है एक साथ सौ से अधिक मशीनों को नियंत्रित करने वाले तंत्र की पहचान कीजिए। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा एक साथ सौ से अधिक मशीनों को नियंत्रित करने वाले तंत्र की पहचान कीजिए। ऑप्शन है एनसी, नेक्स्ट ऑप्शन है सीएनसी, नेक्स्ट ऑप्शन है डीएनसी, नेक्स्ट ऑप्शन है एसपीएम। इसका राइट आंसर हो जाए option number C, DNC, direct numeric control, DNC जो है होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। इसके पॉइंट पर बात करते हैं, एक साथ सौ से अधिक मशीनों को नियंत्रित करने वाले तंत्र डीएनसी होते हैं। डायरेक्ट न्यूमेरिक कंट्रोल क्या होता है? डायरेक्ट न्यूमेरिक कंट्रोल में कंप्यूटर कई मशीनों से जुड़ा होता है। क्या होता है कि कंप्यूटर जो है इसमें कई मशीनों से जुड़ा होता है। आमतौर पर नियंत्रण का सॉफ्टवेयर प्रदान करता है। क्या करता है? नियंत्रण का सॉफ्टवेयर जो है प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, कठोर कांसा में मशीनन के लिए किस कर्तन पदार्थ का उपयोग किया जाता है? किस कर्तन पदार्थ का जो है उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है ढलवा अलौह मिश्र धातु, नेक्स्ट ऑप्शन है सिरेमिक, नेक्स्ट ऑप्शन है उच्च गति स्टील, नेक्स्ट ऑप्शन है उच्च कार्बन स्टील। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उच्च ढलवा अलौह मिश्र धातु का जो है प्रयोग किया जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं।
उच्च स्पीड स्टील की अपेक्षा ढलवा अलौह मिश्र धातु के औजारों को उसी भंडारण पर दो गुनी कर्तन स्पीड, दो गुनी स्पीड पर जो है प्रयोग किया जाता, किया जा सकता है। जो हमारी अलौह ढलवा अलौह धातु की जो टूल्स होते हैं उन पे जो है दुगनी स्पीड पर जो है प्रयोग किया जा सकता है। इस पदार्थ में लोहा नहीं होता है। जो ढलवा अलौह मिश्र धातु होता है इसमें हमारा क्या होता है, लोहा नहीं होता है और उच्च उष्मा उपचार द्वारा इन्हें मुलायम नहीं किया जा सकता है। हीट ट्रीटमेंट के द्वारा जो है इसे मुलायम नहीं किया जा सकता, इसीलिए इसका मशीनिंग नन नहीं हो सकता है। इसमें कार्बन एक से चार परसेंट, टंगस्टन बारह से पच्चीस परसेंट, कोबाल्ट चालीस से पचास परसेंट और क्रोमियम पंद्रह से पैंतीस परसेंट तक होता है। इस पदार्थ से बने औजार ढलवा लोहा, आघातवर्ध्य लोहा, कठोर ब्रॉन्ज, कांसा के मशीनन हेतु प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है सीएनसी मशीन पर किस प्रकार का औजार पोस्ट टूल पोस्ट उपयोग में लाया जाता है। क्वेश्चन है हमारा, सीएनसी मशीन पर किस प्रकार के औजार पोस्ट उपयोग में लाया जाता है। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है क्विक चेंज औजार पोस्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रिटिश औजार पोस्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है इंडेक्सिंग औजार पोस्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है औजार परिवर्तक स्वचालित। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, औजार परिवर्तक स्वचालित का जो है प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, सीएनसी संख्यात्मक नियंत्रण शब्दावली अनुसार ब्लॉक को किस अक्षर से पहचाना जाता है। ब्लॉक को जो है किस अक्षर से पहचाना जाता है। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा, सीएनसी संख्यात्मक नियंत्रण शब्दावली अनुसार ब्लॉक को किस अक्षर से पहचाना जाता है। यह जी क्या होता है, G preparatory function G code होता है, एन क्या होता है ब्लॉक नंबर, एम क्या होता है मशीन कोड नंबर, टी क्या होता है टूल नंबर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B B N N से क्या होता है कि यह ब्लॉक नंबर को जो है पहचाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सीएनसी मशीनों को समझने के लिए निम्नलिखित परिभाषाएं समझना अत्यावश्यक है।
एन शब्द, एन शब्द इसका प्रयोग ब्लॉक को पहचानने के लिए किया जाता है। किसका? ब्लॉक को जो है पहचानने के लिए किया जाता है। जब भी पुर्जो पुर्जा प्रोग्राम चलाना चलाया जाता है, एक ब्लॉक उभर कर आता है तथा इसे अनुक्रम संख्या पहचानी जाती है। अनुक्रम संख्या बढ़ते क्रम में घटते क्रम में हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लग रहा हो तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सीएनसी संख्यात्मक शब्द नियंत्रण शब्दावली के अनुसार अक्ष संचलन को किन अक्षरों से पहचाना जाता है? अक्ष जो एक्सिस होते हैं, एक्स संचलन को किन अक्षरों से पहचाना जाता है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है ए एक्स वाई तथा Z, next option B U V तथा W, next option I J Q, next option A B C. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A X Y तथा जेड। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एक एनसी में तीन पूर्ण घूर्ण गतियों को ए बी तथा सी क्रमशः एक्स वाई जेड रैखिक अक्षों के सापेक्ष घूर्णन अक्ष को परिभाषित करती हैं। तो इस प्रकार से एनसी प्रणाली न्यूमेरिक कंट्रोल में अक्ष संचालन को एक्स वाई तथा जेड अक्षरों से जो है पहचाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, C N C computer numeric control संख्यात्मक नियंत्रण प्रणाली नियंत्रक नियंत्रण शब्दावली अनुसार एस अक्षर को अक्षर किसको दर्शाता है? एस अक्षर जो है किसको दर्शाता है? यह क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है स्पिंडल की कर्तन गति, नेक्स्ट ऑप्शन है औजार का चयन, नेक्स्ट ऑप्शन है भरण दर, नेक्स्ट ऑप्शन है ब्लॉक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्पिंडल की कर्तन गति। एस से क्या होता है? स्पिंडल की स्पीड को जो है दर्शाया जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एनसी भाषा को समझने के लिए के लिए निम्नलिखित परिभाषाएं समझना अति आवश्यक। एस शब्द, इस कर्तन गति शब्द भी, इसे कर्तन गति कटिंग स्पीड शब्द भी कहा जाता है। यह मशीनिंग प्रक्रम के लिए कर्तन गति को दर्शाता है, कटिंग स्पीड को जो है दर्शाता है। मशीनिंग के लिए कटिंग स्पीड बराबर वी बराबर होता है pi D N, pi D N यहाँ पर एन होगा अपान वन थाउजेंड, जहाँ पर डी क्या होता है डायमीटर, एस क्या होता है हमारी स्पिंडल स्पीड। आगे की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, सीमेंटेड कार्बाइड औजार पदार्थ में मुख्यतः किसकी मात्रा होती है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा सीमेंटेड कार्बाइड औजार पदार्थ, जो सीमेंटेड कार्बाइड की टूल्स होते हैं उसमें जो है मुख्यतः किसकी मात्रा होती है? ऑप्शन है कोबाल्ट की, नेक्स्ट ऑप्शन है निकल की, नेक्स्ट ऑप्शन टंगस्टन कार्बाइड की, नेक्स्ट ऑप्शन है टाइटेनियम कार्बाइड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, tungsten carbide की मात्रा होती है। क्वेश्चन था हमारा सीमेंटेड कार्बाइड औजार पदार्थ में मुख्यतः किसकी मात्रा होती है? टंगस्टन कार्बाइड की जो है मात्रा होती है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सीमेंटेड कार्बाइड के औजार वर्तमान में निर्माण कार्य में बहुताय से प्रयोग किए जाते हैं। ये पदार्थ मुख्यतः टंगस्टन कार्बाइड तथा कुछ मात्रा में टाइटेनियम कार्बाइड के कणों को बंधक के रूप में निकिल या कोबाल्ट के चूर्ण में मिलाकर व सांचों में दबाकर अभिशिष्ट आकार में प्राप्त किए जाते हैं। इंसर्ट चुने चुना के बाद निम्न प्रकार से कोटिंग होती है। इंसर्ट की जो में जो कोटिंग होती है, टाइटेनियम नाइट्राइड की कोटिंग होती है, टाइटेनियम कार्बाइड, संयुक्त सिरामिक की जो है, इन सब की कोटिंग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है टंगस्टन कार्बाइड इंसर्ट में निम्न में से किसकी परत चढ़ाई जाती है? क्वेश्चन है हमारा टंगस्टन कार्बाइड की इंसर्ट में पर निम्न में से किसकी परत चढ़ाई जाती है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है टाइटेनियम नाइट्राइड, नेक्स्ट ऑप्शन है सिलिकॉन, नेक्स्ट ऑप्शन है मैग्नीज, नेक्स्ट ऑप्शन है एल्यूमिनियम ऑक्साइड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, titanium nitride. Tungsten carbide की इंसर्ट में टाइटेनियम नाइट्राइड की जो है परत चढ़ाई जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। टंगस्टन कार्बाइड इंसर्ट पर टाइटेनियम नाइट्राइड की परत चढ़ाई जाती है। यह अत्यंत कठोर सिरेमिक है जिसे अक्सर सब सबस्ट्रेट की सतह के गुणों को बेहतर बनाने के लिए टाइटेनियम मिश्र, स्टील, कार्बोइड और एल्यूमिनियम घटकों पर एक कोटिंग के रूप में उपयोग किया जाता है। किसके रूप में? कोटिंग के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन है हमारा, मालिब्डेनम उच्च स्पीड स्टील औजार पदार्थ में कार्बन की प्रतिशतता होती है, प्रतिशत होता है। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी रांची में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा मालिब्डेनम उच्च स्पीड स्टील औजार पदार्थ में कार्बन की प्रतिशत होती है। ऑप्शन है zero point two percent, next option zero point six percent, next option zero point eight percent, next option one point five percent. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 0.8% जो है होती है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। मालिब्डेनम उच्च स्पीड स्टील औजार पदार्थ में कार्बन 0.8% प्रतिशत होता है। मॉलिब्डेनम हाई स्पीड स्टील मिश्र मुख्य मिश्र धातु तत्व molybdenum tungsten tungsten vanadium cobalt chromium और कार्बन है। इस स्टील में मॉलिब्डेनम का प्रतिशत 3.5% से 10% तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, ऑप्टिकल टेप रीडर में फोटो सेलों की संख्या होती है। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी रांची में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा, ऑप्टिकल टेप रीडर में फोटो फोटो सेलों की संख्या होती है। ऑप्शन है सिक्स, नेक्स्ट ऑप्शन है सेवन, नेक्स्ट ऑप्शन है एट, नेक्स्ट ऑप्शन है नाइन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A six, six A is right answer. देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। ऑप्टिकल टेप रीडर में सिक्स फोटो सेल होते हैं। ऑप्टिकल टेप रीडर में कैमरे का उपयोग करके जॉब को स्कैन कर सकते हैं। ऑप्टिकल टेप रीडर में जो है कैमरे का उपयोग करके जॉब को स्कैन कर सकते हैं। ऑप्टिकल टेप रीडर स्वचालित रूप से आपके द्वारा ली गई तस्वीरों को पहचानता है। Optical tape reader. Next question है हमारा, अगला नंबर क्वेश्चन है, प्रोसेसर के बाहर निकली हुई पिनों को कहते हैं। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा, प्रोसेसर के बाहर निकली हुई पिनों को कहते हैं। ऑप्शन है फीडबैक चैनल, नेक्स्ट ऑप्शन है एक्चु एक्चुएटर, नेक्स्ट ऑप्शन है कंट्रोल पैनल, नेक्स्ट ऑप्शन है आउटपुट चैनल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक्चुएटर कहते हैं। क्वेश्चन था हमारा, प्रोसेसर के बाहर निकली हुई पिनों को कहते हैं एक्चुएटर जो हम कहते हैं। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। प्रोसेसर के बाहर निकली हुई पिनों को एक्चुएटर कहते हैं। एक्चुएटर एक मशीन का घटक है जो एक तंत्र या प्रणाली को स्थानांतरित करने और नियंत्रित करता है।
अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन से नेक्स्ट वीडियो हम लोग जो है डिस्कशन करेंगे। धन्यवाद।